आपको आपके शरी में कहीं पर भी पूरे शरी में खुजली होती हो दाज खाज हो तो इसके जड़ों को निकाल करके उस जड़के छिलके को घिस करके उस जड़ा लगाते हैं तो उससे वहां दाज खाज खुजली भी ठीक हो जाएगी जैसे कि मैंने कहा पत्ते को पीशकर च चाइआ हैं वो खतम हो जाती हैं और यदि इस घड़ी पत्ता की तने की चाल को ले करके घिस करके चंदन की तरह चाल को घिस करके यदि आप लगाते हैं अपने चेहरे पर तो आपकी फूंसियां आपके दाने खतम हो जाएंगे और बहुत भीनी-भीनी खुसबू इसमें से यह बड़ा मन को भाने वाली बहुत ही अच्छी खुजबू भी इसके अंदर है तो यहां बहुत ही चमतकारी बहुत ही लाबकारी यहां प्रयोग है तो निश्यत रूप से आप आज से इस मीठा नीम को इस कड़ी पत्ता को सिर्फ कड़ी पत्ता के रूप में नहीं एक और जान गए मैं यह समस्ता हूं और आईए पूरे देश में पाए जाने वाला इस कड़ी पत्ते का प्रयोग को भी हम बढ़ाएं इनके द्वारा अपने शरीर को निरोग बनाएं चख़ाज हो बनाएं वेस्टा कवल चे देजाभर आईए पत्ता के पत्ता के जाँ सकता ही तो हमी पत्ता के वह समस्ता है यह सके दो हमें वाला इनके दो में आईए और अόरा यह मत्ता हैं अएम, व्गं मत्ता हैं gameर इनके अंए इनके में जाने टृ न्यम